हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां हम आपको प्रोवाइड कराते हैं के ट्वेल्व के सारे सब्जेक्ट्स के पूरे पूरे सिलेबस के पूरे पूरे कोर्स के educational videos with proper explanation of every concept. Her concept का in depth analysis, in depth explanation से भरे हुए वीडियोस आपके लिए हम लोग ने प्रिपेयर करके रखे हैं। आप किसी भी क्लास में हो, class 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, kindergarten, first, second, कुछ भी हो, कोई सा भी सब्जेक्ट पढ़ना हो, आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर आओ या Magnet Brains की वेबसाइट पर आओ या फिर हमारे ऐप पर आओ, आपको पूरा video content free of cost हम प्रोवाइड कराते हैं। चाहे आप किसी भी बोर्ड के हो, चाहे आप यूपी बोर्ड के बच्चे हो, एमपी बोर्ड के हो, बिहार बोर्ड के हो या cbse बोर्ड के हो, हमारे पास इन सारे बोर्ड्स के ऑलरेडी कंटेंट प्रिपेयर्ड है। आप आइए, videos are free for you और बढ़िया पढ़ाई कीजिए। मैं हूं जीशान, आपका मैथ्स मेंटोर, और आप सभी को class 10 के बच्चों को आज अपन अटेम्प्ट कराने वाले हैं, आज अपन प्रैक्टिस कराने वाले हैं भाई क्या arithmetic Progressions के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। बढ़िया प्रैक्टिस चल रही है, ये तो पार्ट 4 है, 8-10 पार्ट्स का प्लान है मेरा, तो, तो बढ़िया से क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो यार, बढ़िया मैथ्स हो जाएगी तुम्हारी, तुम भी कहोगे कि हाँ सर मजा आ गया। तो चलिए पेन कॉपी निकाल लो जल्दी से और अब अपन शुरू करते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन। ये रहा सर अपना फर्स्ट क्वेश्चन, जल्दी से देखेंगे क्या है भाई। <clears throat> Determine the AP whose fourth term is 18। छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, अभी तो फोर्थ पार्ट है, फिफ्थ भी निकलने दो, सिक्स सेवन एट्थ में मजा आएगा, प्रूविंग वाले बड़े बड़े क्वेश्चंस आएंगे। Determine the AP whose fourth term, देखो फोर्थ टर्म को ऐसे लिखते हैं बेटा, ए फोर है ना, is 18 is equal to 18, ठीक है सर। बेटा यहां एक इक्वेशन बना लो, a plus n minus one d, n बेटा 4 है तो थ्री डी हो जाएगा, is equal to 18। And the difference of ninth term from fifteenth term, ninth term from fifteen term, fifteen term से डिफरेंस इज इक्वल टू 30। समझे कुछ? नहीं समझे। डिफरेंस मतलब माइनस किसका, ninth term from 15 term, from, from समझ रहे हो, फ्रॉम 15 टर्म से माइनस करना है, 15 term minus 9 term is equal to 30। Sir 15 term का फॉर्मूला क्या बनेगा, a plus 15 माइनस 1 यानी कि 14d। यस सर 14d, ठीक है, getting my point, yes sir. Minus bracket, इसका क्या बनेगा, a plus n minus 1, 9 है n, 9 माइनस 1 बेटा 8, 8d is equal to 30। बच्चा माइनस का सिंबल खोल जरा, a plus 14d, minus का सिंबल में इन दोनों के नेगेटिव, ये पॉजिटिव है नेगेटिव हो जाएंगे, माइनस का a माइनस का 8d is equal to 30।
ठीक है सर, ओके सर। ए से ए कट हो गया, पॉजिटिव नेगेटिव कट हो गया बेटा। What do we have now? We have 14d minus 8d, sir 6d आएगा इज इक्वल टू 30। बेटा 6 को वहां ले जाओ, 30 अपॉन 6 5। सर कॉमन डिफरेंस अपना 5 आ गया, क्या बात है, क्या बात है, यही तो बात है। अब सर कॉमन डिफरेंस अगर 5 आ गया तो ए कैसे, देखो ए और डी और एन राजा है पूरी की पूरी arithmetic progression की। ए और डी और एन आ गए तुम्हारे पास तो भाई बल्ले बल्ले है फिर तो। सर ये भी तो एक इक्वेशन वेट कर रही है सॉल्व होने के लिए। हाँ यार ये भी तो बेचारी तड़प रही है कि मुझे भी सॉल्व करो। तो डी की वैल्यू अपन यहां पुट कर देंगे, ए आ जाएगा। देखो a plus three into d that is five is equal to eighteen, three five ज़ा fifteen, a plus fifteen is equal to eighteen, fifteen वहां ले जाएंगे, is equal to eighteen minus fifteen, ये ए आ गया बेटा 3, ठीक है, ए आ गया 3, ए आ गया, डी आ गया, बढ़िया अच्छे से प्रॉपरली लिख देते हैं। Sir A is how much 3 and D is how much 5, D is equal to 5। ठीक है, इतना कॉपी करो फिर अपन आगे चलते हैं। ठीक है, कॉपी दिस मच, चलो ठीक है। तो भाई क्या है सर अपना A is equal to 3, D is equal to कितना आया था, D is equal to 5 लिख दिया सर। ठीक है, नाउ पूछ क्या रहे हो, डिटरमाइन द एपी, एपी निकालो भाई। तो एपी क्या होती है भाई सर, एपी होती है ए, तीन टर्म्स निकाल दो, जब भी वो एपी पूछे ना तीन या चार निकाल दिया करो। सबसे पहला टर्म है sir A that is A one, दूसरा टर्म होता है ए में बस डी ऐड कर दो, ए प्लस डी, ए में बस सर डी ऐड कर दो, ए प्लस डी। सर तीसरा टर्म कैसे निकलेगा, ए में टू डी ऐड कर दो, A plus two D. Sir fourth term कैसे निकलेगा, ए में थ्री डी ऐड कर दो, एक एक डी बढ़ता जाता है बेटा बस। तो सर ए कितना आया, ए कितना आया सर, ए आया बेटा 3, तो A is equal to 3, A plus D three plus five, A three है डी फाइव है, तो सर 8 आया, इक्वल 3 और फाइव टू ज़ा टेन, थर्टीन आएगा सर, ये 13 आया। फोर्थ टर्म, वैसे फोर्थ की जरूरत नहीं है, मैं फिर बोल रहा हूं, तीन तो कम से कम निकालना। तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, सर ये 18 आया। <clears throat> तो यहां लिखेंगे A P is, A P is three eight thirteen eighteen, three comma eight comma thirteen comma eighteen comma dot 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 जरूर लगा देना, तीन डॉट बहुत जरूरी है, नहीं तो आप पास इतना ही लिख दो। ये आंसर है बेटा। So this is our answer number 1, question number 1 complete हो गया है। जल्दी से देख लो, एक बार ग्लिम्स ले लो, so that we may move on to question number 2 then, है ना। चलो चलिए मूविंग अहेड, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। <clears throat> चलिए हाँ जी, क्वेश्चन नंबर टू ये रहा sir, the nineteenth term of an AP is equal, वो बोलते जा रहे हैं अपन लिखते जा रहे हैं। देखो sir nineteenth term is A nineteen is equal, equal लगा दो भाई, three times three into sixth term A six. If its ninth term is nineteen, A nine is nineteen. दो चीजें दी है बेटा, एक ये, ठीक है, एक ये दी है, ठीक है, एक तो ये होगी और दूसरी ये दी है बेटा, इन्हीं से पूरा गेम हो जाएगा। Find the AP, find the AP, AP निकालनी है, ठीक है, इजीली हो जाएगा, टेंशन नहीं लेने का। सर ए नाइनटीन के नीचे इसका formula A plus N minus one D, लो यार फॉर्मूला लिख देता हूं नहीं तो तुम लोग गड़बड़ा जाओगे। ए एन का फॉर्मूला होता है sir A plus N minus one into D, ठीक है सर, ये ए एन का फॉर्मूला हो गया। सर अब अपन एस एन का फॉर्मूला देखते हैं, सम ऑफ एन टर्म्स, ठीक है, कई फॉर्मूले होते हैं सर एस एन के, तो अपन सारे ही लिखेंगे, टेंशन ना लो। N upon two bracket two A plus bracket N minus one D, ठीक है, एक और लिखते हैं S N is equal to N upon two plus N upon two A plus A N bracket A plus A N bracket close. एक और लिखते हैं sir S N is equal to N upon two bracket A plus L, ठीक है, तो ती-, तीन हो गए, और भी हैं पर वो नहीं लिख रहे अभी अपन, वो नेचुरल नंबर्स वाले जो लास्ट वाले पार्ट में अपन ने पढ़े थे उनका I think इस पार्ट में भी यूज नहीं है, इसलिए लिख नहीं रहे अपन अभी, ठीक है। ओके भाई, तो ए नाइनटीन के नीचे इसका फॉर्मूला लिखेंगे ए प्लस एन, एन ये बेटा नाइनटीन है एन, ठीक है, एन मतलब नाइनटीन, इसके लिए एन नाइनटीन है, नाइनटीन माइनस वन बेटा एटीन हो जाएगा, eighteen D is equal to three into A six, sir A six होगा A plus five D, six minus one यानी फाइव डी, ठीक है, done, yes sir. A plus eighteen D is equal to three का मल्टीप्लाई अंदर करो, three into A sir three A plus three into five D, three five सा फिफ्टीन डी, ये है, ठीक है। चलो अब देखना, गौर से देखना बेटा, देखो दो काम हो सकते हैं, आप या तो ए और डी को इक्विवेलेंट बना दो, इक्वल इक्वल में दिखा दो, या फिर सबको जीरो के इक्वल दिखा दो, इन सबको इधर बुला लो। मैं पता क्या कर रहा हूं, देखना दिमाग से चलना पड़ता है। ए को यहां भेजो थ्री ए के पास, तो थ्री ए माइनस ए हो जाएगा। फिफ्टीन डी को यहां भेजो एटीन डी के पास, एटीन डी के पास फिफ्टीन डी आके माइनस का फिफ्टीन डी हो जाएगा।
समझे क्या, है ना? और बीच में इक्वल लगा दो सर, इक्वल, लो भाई हो गया काम। तो इससे पता क्या होगा, एक इक्विवेलेंसी बन जाएगी। 18 minus 15 sir 3d is equal to 3a minus a 2a। तो सर दो चीजें बन सकती हैं इससे, मैं बता देता हूं। D का वैल्यू आ सकता है सर 3 वहां जाएगा 2 अपॉन थ्री ए, या फिर अभी अपन ने 3 को उधर भेजा, अब अपन 2 को भी इधर भेज सकते हैं, a is equal to 3 upon two D, तो a is equal to 3 upon two D, जो काम आए वो काम ले लेना, ठीक है। दोनों ही सेम है बेटा, टेंशन ना लो, ये और ये इसी से बनी हुई है। <clears throat> जब 2 को यहां भेजोगे तो a is equal to 3 upon two D ये बन जाएगा, जब 3 को यहां भेजोगे d is equal to 2 upon three है तो ये बन जाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है सर, ठीक, डन, ओके। तो अब ए नाइन की बारी है, अब ए नाइन की बारी सर, ए नाइन क्या है, a plus nine minus one यानी eight D is equal to nineteen. बेटा ए की जगह या डी की जगह कुछ तो रखो जो यहां है, तो मैं पता सजेस्ट करूंगा आप ए की जगह ये रखो थ्री बाई टू डी, यहां रख दो ए की जगह, तो क्या होगा पूरा डी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, पूरा डी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहां रखते हैं ए की जगह three by two D plus eight D, इसको अपॉन वन कर दो, is equal to sir 19। Let us take LCM, LCM आएगा 2, तो ये तो थ्री डी ही रहेगा, प्लस का ये एटीन टू सिक्सटीन डी हो जाएगा बेटा, is equal to we have 19। ये 2 डिवाइड में इधर जाके मल्टीप्लाई कर देगा, ये बन जाएगा 19 D is equal to nineteen to ज़ा थर्टी एट, है ना, d is equal to thirty eight upon nineteen, answer आ गया 2। आंसर तो नहीं आ गया, लेकिन हाँ ये आ गया कि 19 की वैल्यू आ गई सर 2, ये आ गई 19 की वैल्यू, डी की वैल्यू यार मैं 19 की वैल्यू बोल रहा हूं, ठीक है, डी आ गया। अब क्या करें सर, डी की वैल्यू तो आ गई सर, ए कैसे निकालें, बहुत आसान है भाई, थोड़ा सोचो समझो और फिर ए निकाल लो। तो सर ए की वैल्यू ये तो है, तो इस डी की वैल्यू बेसिकली अपन किस में पुट करेंगे बेटा, डी की वैल्यू यहां कर रहा हूं अब मैं, ध्यान देना, पुटिंग ए, पुटिंग डी की value, putting d is equal to 2, d की वैल्यू 2 अपन इसमें पुट कर दे रहे हैं, या इसमें रख दो कोई दिक्कत नहीं है, इसमें रख देते हैं। A is equal to two upon three into D की वैल्यू, अरे थ्री अपॉन टू है sir, three upon two into D की जगह 2 लिखेंगे, 2 से 2 कट गया, ए आ गया 3, बेटा ए और डी आ गया, फिर तो बस एपी आ गई, पूरा काम हो गया सर, काम खत्म। चलिए सर एपी लिख देते हैं, यहां लिखता हूं एपी ताकि मैं इरेज कर सकूं। तो एपी क्या होती है सर, एपी होती है A, A plus D, A plus two D, ऐसे चलता जाएगा, ठीक है। चलो ए A plus D comma A plus two D, तीन निकाल लो, डॉट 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 करके अपन लिख देंगे। तो ए है सर अपना थ्री, तो ये थ्री लिखते हैं सर, ठीक है, let us write three, A की जगह three comma A plus D three plus two, D two है बेटा, three plus two, three plus two कितना हुआ बेटा five, A plus two D, A हो गया थ्री और टू इंटू टू फोर, थ्री और फोर सेवन, सेवन हो गया, सेवन एट भैया लिख दो, और कॉमा लगा के तीन डॉट लगाना मत भूलना, मैं फिर बोल रहा हूं बेटा, नहीं तो गलत माना जाएगा। So this is our answer, ये एपी आ गई which we were asked to find, जो हमें फाइंड करनी थी, ठीक। चलो क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं बॉस, फिर जल्दी से थ्री भी खत्म करते हैं, है ना, धीरे धीरे we will finish it up so that अपना बढ़िया से प्रिपरेशन, तैयारी मस्त रहे यार बच्चा, तैयारी बढ़िया होनी चाहिए बस, ठीक है सर। इसको इरेज करते हैं भाई, वो वो काम मुझे नहीं करना है, बिल्कुल पसंद नहीं है, धड़ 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 कराते जा रहा हूं, कराते जा रहा हूं, कराते जा रहा हूं स्पीड में, नहीं भाई, तसल्ली रखो, कम समझो पर अच्छे से समझो, ठीक है, कम समझो पर अच्छे से समझो, ये मेरा मानना है, ठीक है। चलो भाई ओके, तो अभी सेकंड कंप्लीट हो गया, थर्ड पे चलते हैं। ये रहा थर्ड क्वेश्चन, कुछ कुछ मैच जैसा दिख रहा होगा, मैचिंग जैसा, मैचिंग मतलब प्रीवियस वाले जैसा, उसी के जैसा है, उसी के जैसे कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है। The ninth term of an AP is A nine is equal, ठीक है, six times its second term, six into A two, ठीक है। चलिए सर, ए नाइन क्या हो सकता है, ए प्लस एट डी, ये हो सकता है इक्वल सिक्स इंटू ए टू क्या होगा, A plus N minus one D, N की जगह टू रखो, A plus two minus one यानी वन, तो ए प्लस वन डी। तो सर यहां लिखेंगे अपन A plus D, D is one D, ठीक है सर। <clears throat> तो भाई ए प्लस एट डी को ऐसे ही लिखो, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे six into A, six A plus six into D, six D, ठीक है, ओके। वही काम दोबारा बेटा, ए को सिक्स के पास भेज दो, सिक्स ए के पास, सिक्स डी को यहां भेज दो, ठीक है। तो सर एट डी के पास सिक्स डी यहां आएगा, माइनस का सिक्स डी हो जाएगा, सिक्स ए के पास ये ए वहां जाएगा, सिक्स ए माइनस ए हो जाएगा, we will have two D is equal to five A.
अब यहां से बच्चों दो चीजें मैंने फिर बोल दिया, यहां से दो चीजें बना लो भाई, क्या, एक तो d निकाल लो, d is equal to five A upon two, ये टू मल्टीप्लाई में उधर जाके डिवाइड करेगा, या फिर बच्चा आप a भी निकाल सकते हो, या फिर a की वैल्यू भी निकाल सकते हो। कैसे बेटा देखो, a is equal to five यहां जाएगा, two upon five d, two d upon five, तो टू अपॉन फाइव डी। तो दोनों में से कोई भी चीज यूज कर सकते हैं हम, आगे पढ़ेंगे। If its fifth term is 22, अगर इसका फिफ्थ टर्म 22 है, ए फाइव अपन को दे रखा है 22, ठीक है, A five, A plus four D, अब तो रट गया होगा बेटा, एक एक कम कर दिया करो बस फाइव से एन से, तो फोर डी आ जाएगा, इज इक्वल टू 22। बच्चों या तो तुम ए की वैल्यू रख दो ये, या डी की वैल्यू रख दो, ए की रख दो तो भी ठीक, डी की रख दो तो भी ठीक, चलो डी की रखें इस बार, है ना, यहां डी की वैल्यू रखते हैं। <clears throat> देखो four into D, A plus four into D, D की वैल्यू बेटा अपन रखते हैं five upon two A, five upon two A is equal to twenty two, ठीक है, पक्की बात, यस सर। टू से इसको काट देंगे, टू टाइम्स टू फाइव ज़ा टेन ए, है ना, टू फाइव ज़ा टेन ए, ए प्लस टू फाइव ज़ा टेन, तो ten A is equal to twenty two, eleven A is equal to twenty two, A is equal to two, twenty two upon eleven, A आ गया सर टू। सर ए आ गया, अब डी कैसे निकालें? अरे भाई डी की जगह अपन ने फाइव अपॉन टू ए लिखा था, डी की ये वैल्यू है ना, इसमें पुट कर दो ए की वैल्यू, बस खत्म हो जाएगा। तो sir A D is equal to अपने पास यहां है, देखो इधर है साइड में, देखो ये five A upon two, five A upon two, यहां ए की वैल्यू रखते हैं इधर, ठीक है, D is equal to five A upon two, five upon two into A, A की जगह टू, टू से टू कैंसिल, फाइव आया, टू से टू कैंसिल, फाइव आया, ठीक है। तो भैया डी आ गया फाइव, ए आ गया टू, बस बना लो अब एपी। एपी में अब क्या रखा है, इजिली बन जाएगी। तो सर एपी कैसे बनेगी? एपी बनेगा बेटा मिनिमम तीन टर्म से, है ना, ए कॉमा दूसरा क्या होगा, ए प्लस डी, बस डी ऐड करते जाओ। तीसरा क्या होगा, इसी में डी ऐड कर दो, A plus D plus D यानी A plus two D comma dot dot dot, ठीक है। चलो ए, ए है sir two, two comma two plus D, D है बेटा फाइव, टू प्लस फाइव सेवन, यहां इन दोनों को अपन ने seven, A plus D, A है टू, डी है फाइव, तो सेवन आ गया, कॉमा ए है अपना टू और डी है फाइव, फाइव टू जा टेन और टू ट्वेल्व, तो यहां ट्वेल्व आएगा बेटा, कॉमा डॉट डॉट डॉट, ये आंसर हो गया बेटा, ठीक है। This is our answer, right. Dot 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 लगाना जरूरी है, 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 बस इससे ज्यादा मैं और क्या ही कहूं आपसे कि जरूरी है। <clears throat> क्वेश्चन थ्री पे चलते हैं sir, moving on to next question number three. लीजिए <clears throat> ये रहा क्वेश्चन नंबर थ्री। ओ, ये थोड़ा सा आगे पहुंच गया इस क्वेश्चन में, थोड़ा सा आगे जाना पड़ेगा। The sum of the fifth and ninth term, five terms नहीं है, sum of five terms, sum of fifth and, देखो मैं फिर बोल रहा हूं, फिफ्थ की बात हो रही है, ए फाइव, एस फाइव की बात नहीं हो रही है। कई बच्चे गलती कर देते हैं इसको पढ़ने में। बेटा एक चीज होती है पांचवा और नवा term, that is A five and A nine, और एक होती है पांच टर्म्स, पांच टर्म का सम निकालो तो एस फाइव होगा, वो डिफरेंस है, ध्यान रखना। तो सर यहां पर ए फाइव फिफ्थ टर्म की बात हो रही है, दैट इज ए फाइव, और ए नाइन और नाइन्थ टर्म की बात हो रही है, इनका सम जो है वो दिया गया है हमें क्या, थ्री जीरो थर्टी, ठीक है sir. If its twenty five term is, एक और कंडीशन दी है कि अगर इनके twenty fifth term is, is मतलब equal to three times its a term, three times its eighth term, a term is a eight, ठीक है। चलो बस दो इक्वेशन दिए, इससे तो काम हो जाएगा, एपी निकल आएगी। देखो ए फाइव होगा बेटा A plus four D plus A nine होगा बेटा A plus N minus one D, N तो नाइन है ना भाई यहां, nine minus one eight D, ठीक है, A plus eight D is equal to sir thirty, ठीक है भाई। ए और ए हो गया टू ए, फोर डी और एट डी हो गया बेटा twelve D is equal to thirty. Two common ले लो, बेटर रहेगा, टू कॉमन ले लिया सर, यहां बचा ए प्लस, यहां से टू कॉमन ले लिया सिक्स डी बचेगा, ठीक है, इज इक्वल टू थर्टी। ये टू वहां जाके डिवाइड कर देगा थर्टी को, तो ए प्लस सिक्स डी आ गया fifteen, thirty divide by two fifteen, और ये आ गया बेटा अपना first and the foremost equation, सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट इक्वेशन आ गया। आप चलते हैं यहां भैया, इनसे बात कर लें थोड़ी सी, इनसे गुफ्तगू कर लें। तो सर ए ट्वेंटी फाइव क्या है? A twenty five A plus क्या है भैया? A plus twenty four D, N minus one D हो जाता ना, A plus twenty four D equal three into equal three into A eight क्या है sir? A plus seven D, ठीक है, A plus seven D. Okay sir, A plus twenty four D is equal to, अंदर थ्री के मल्टीप्लाई करेंगे, three into A three A plus three into seven three seven ज़ा ट्वेंटी वन डी। बहुत गौर से देखना बेटा, बहुत गौर से देखना। इस ए को थ्री ए के पास ले जाओ, इस ट्वेंटी वन को यहां ले आओ, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर डी के पास जैसे ये ट्वेंटी वन डी आएगा, माइनस का ट्वेंटी वन डी हो जाएगा, इक्वल थ्री ए के पास ये ए जा रहा है, three A minus A, minus का ए हो जाएगा, तो ये बचा बेटा थ्री डी और ये हो जाएगा टू ए। अब देखना मेरी बात समझना, <clears throat> दो काम हो सकते हैं, या तो आप यहां से ए की वैल्यू निकाल लो, वही दो काम, या तो डी की वैल्यू निकालो, डी की वैल्यू आ जाएगी सर टू ए, ये थ्री मल्टीप्लाई में वहां जाके डिवाइड कर देगा, और या फिर आप यहां से ए की वैल्यू निकाल लो, है ना, ए की वैल्यू टू इधर आएगा, three upon two D, three upon two D, दो चीजें हैं, ठीक है। यहां पुट कर दो, ए की वैल्यू कर दो या डी की। तो मैं एक चीज बढ़िया बताऊं, देखो अगर यही अपन ले लें two A plus twelve D is equal to thirty, अगर अपन यही ले लें फॉर एग्जाम्पल, तो यहां बेटा टू ए की वैल्यू सीधी सीधी रख सकते हैं अपन, है ना, टू ए की वैल्यू अपन सीधी सीधी थ्री डी रख सकते हैं, है ना, two A is equal to three D ये भी कर सकते हो आप, या फिर इसी में रख सकते हो। तो यहां हमने थ्री डी रख दी, two A is three D, two A is equal to three D और twelve D is equal to thirty. यहां आ गया fifteen D, three D plus twelve D, fifteen D is equal to thirty, D is equal to thirty upon fifteen, two आया बेटा डी, सर डी आया टू। जैसे ही डी टू आ गया बेटा, इसमें रख दो, लो भाई इसमें रख दो या इसमें रख दो या इसमें रख दो, किसी में भी रख दो, ए आ जाएगा। Three into two is equal to two A, है ना, टू से टू कट गया, ए इज इक्वल टू आ गया थ्री।
बस ए और डी हो गया, आप तो वैसे ही जीत गए जंग, है ना, आप तो वैसे ही जीत गए। एपी बनानी है, फाइंड दी एपी, तो सर एपी बनती है कैसे, A, A plus D, A plus two D, A plus three D and it goes on, A comma A plus D comma A plus two D comma dot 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 dot, ठीक है। तो सर ए क्या है, ए देखो क्या है भाई, ए आया अपना थ्री, डी आया टू, तो सर ये हो गया three comma three plus two, three plus two हो गया सर फाइव, थ्री प्लस फोर नहीं, थ्री प्लस टू रुक जाना, comma three plus two into two यानी four, three plus four seven, comma dot dot dot, बेटा ये एपी हो गई, दिस इज आवर आंसर, ये आंसर है अपना, ठीक है, दिस इज आवर आंसर। लो भाई हट गया मैं सामने से, सो that आप स्क्रीनशॉट वगैरह ले लो। चलो भाई, तो क्वेश्चन नंबर फोर फाइनली हमने कर लिया है कंप्लीट, और इसको हटाते हैं भाई अपन और चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। ठीक है भाई, चलो इसको हटा दो, फाइव की तरफ इसको हटाओ। ठीक है सर, क्वेश्चन फाइव ये रहा, लीजिए भाई। If the seventh term of an AP is one upon nine, sir A7 हमको वन अपॉन नाइन दिया गया है, कोई दिक्कत नहीं है, तो A7 A plus N minus one D, N seven है बेटा, तो सिक्स डी आ जाएगा, is equal to one upon nine. ठीक है sir, its ninth term is A nine one upon seven. ठीक है सर, ए नाइन, तो ये A plus nine minus one हो जाएगा बेटा, विच इज एट डी बेटा, इज इक्वल टू वन अपॉन सेवन। सर दो प्यारी प्यारी सी इक्वेशन बन गई, नाइन इधर मत ले जाना, गड़बड़ कर दोगे। ठीक है सर, हमारे पास दो इक्वेशंस बन गई, वी हैव टू इक्वेशंस। अब इन दो इक्वेशंस को एलिमिनेशन मेथड से हमें करना है चेक। ठीक है भाई, हम इनको चेक करेंगे। चलो भाई इनको बढ़िया सा ब्रैकेट में पैक कर दो, और now we will check these equations. कैसे चेक करेंगे? अरे यार चेक कह रहा हूं, सॉल्व करेंगे इनको एलिमिनेशन मेथड से। देखो बहुत बेसिक सी चीज है, आपने सीखा है चैप्टर थ्री में, एक वेरिएबल ए है और एक वेरिएबल अपना एट डी है और लिखा हुआ है वन अपॉन सेवन। ये इसी के नीचे लिख दो A plus six D is equal to one upon nine. ठीक है, और भाई ब्रैकेट लगाओ, ठीक है, खत्म। भाई ए से ए माइनस होगा, सब्ट्रैक्ट होगा तभी हटेगा, प्लस का और माइनस का, तो इसको माइनस कर दो, ये माइनस का हो गया, ये प्लस का, ये भी माइनस हो गया और ये भी माइनस हो गया। ए से ए गया, we have eight D minus six D, तो सर टू डी हो गया, इक्वल टू डी हो गया, इक्वल वन अपॉन सेवन से वन अपॉन नाइन माइनस हो जाएगा, क्योंकि वन अपॉन नाइन नेगेटिव हो गया, तो वन अपॉन नाइन लिखो भाई। <coughs> ठीक है, सॉल्व कर लेते हैं। Two D is equal to, भाई इन दोनों का एलसीएम लेना पड़ेगा, एलसीएम आएगा नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, नाइन माइनस सेवन है ना, ये ये पूरा सॉल्व कर रहा हूं भाई, nine minus seven upon sixty three आएगा, ये एलसीएम तो तुम सॉल्व कर ही लोगे ना यार, is equal to two upon sixty three, two upon sixty three. ये टू इधर जाएगा, वैसे भी कट जाएगा, तो इसको काटो, डी आया बेटा वन अपॉन सिक्सटी थ्री, डी आया वन अपॉन सिक्सटी थ्री, ये आ गया डी। अब डी की वैल्यू या तो इसमें या इसमें किसी एक ही इक्वेशन में रख दो, ए आ जाएगा। <clears throat> ठीक है, ओके सर, किसी में भी रख दो, उससे फर्क नहीं पड़ता, किसी में भी रख दो, कोई टेंशन नहीं लेना। इसमें रख देते हैं a plus eight D is equal to one upon seven, और बेटा इसमें हम डी की वैल्यू पुट कर रहे हैं, putting d is equal to one upon sixty three. तो भैया a plus eight into one upon sixty three is equal to one upon seven is equal to one upon seven. Eight one जा eight, eight upon sixty three, a plus a plus eight upon sixty three is equal to one upon seven. Eight upon sixty three को वहां भेज दो, माइनस हो जाएगा, तो a is equal to one upon seven minus eight upon sixty three. ठीक है, एलसीएम ले लो भाई, एलसीएम सिक्सटी थ्री ही आएगा। सेवन नाइन जा तो वन नाइन जा नाइन आया, ऊपर एट ही रहेगा सेम, वन अपॉन सिक्सटी थ्री लो, ए भी आ गया वन अपॉन सिक्सटी थ्री, ये भी सेम आया, ए एंड डी दोनों सेम आ गए बेटा, ए एंड डी दोनों सेम आ गए। ए क्या आ गया सर? सर ए आ गया, let us write it over here, यहां लिख देते हैं सर, ए आ गया वन अपॉन सिक्सटी थ्री और डी भी आ गया वन अपॉन सिक्सटी थ्री। और अब अपन करते हैं इनका खाता क्लोज, मतलब क्लियर। ठीक है, निकालना क्या था बच्चा? सर निकालना था हमको find its sixty third term, sixty third मतलब ए सिक्सटी थ्री, फॉर्मूला क्या बना? A plus N minus one D, ये फॉर्मूला बनेगा सर। ठीक है, तो एन की जगह 63 है, रखो भाई, a plus 63 minus one यानी 62 डी। चलो भाई वैल्यू रखते हैं, सॉल्व करते हैं सर। ए है one upon sixty three, one upon sixty three plus sixty two into D है one upon sixty three, D है वन अपॉन सिक्सटी थ्री, तो सर ये हो जाएगा one upon sixty three upon one upon sixty three plus sixty two one जा sixty two upon sixty three. Sixty two और वन बेटा ऐड हो जाएंगे क्योंकि डिनोमिनेटर दोनों के सेम है, तो one plus sixty two upon sixty three, sixty three upon sixty three और आंसर इज वन। सर इन्होंने बोला कि सिक्सटी थर्ड टर्म निकालो, तो ए सिक्सटी थ्री जो आया सिक्सटी थर्ड टर्म, तिरसठवां टर्म, that is one. ठीक है भाई, ये रहा आपके सामने सोल्यूशन क्वेश्चन फिफ्थ का, देख लो बेटा। फिर अपन क्वेश्चन सिक्स पे चले एंड धीरे धीरे करके इन सब क्वेश्चंस को भी पहुंचा दें इनके सॉल्यूशंस तक। चलिए moving on to question number six, erase करते हैं और सिक्स्थ क्वेश्चन पे चला जाए। Find the value of middle term. Middle term वाला तो सीख चुके थे ना अपन, है ना। मिडिल टर्म निकालनी है, find the value of middle term. पहले मिडिल टर्म कौन सा है वो बताना है और फिर उसकी वैल्यू बतानी है। मिडिल मतलब बीच वाला नंबर। हमारे पास सीरीज है माइनस सिक्स कॉमा, सीरीज मतलब AP, minus two comma two comma dot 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 fifty eight, तीन डॉट है और फिर कॉमा फिफ्टी एट। ठीक है, ठीक है, चलो देखो गौर से सुनना। ये जो है sir this is A one या सिंपली ए, ये जो है sir this is A two, this is A two, ये जो है sir this is A three, फिर A four, A five, A six, A seven. पता नहीं है कि ये कितनी है सर, ये कितनी है ये नहीं पता सर। ए एन, अगर हमें इसका एन पता चल जाए, अगर इसका एन पता चल जाए, एन होता है पोजीशन, एन होता है प्लेस, रैंक, तो पता चल जाएगा इस सीरीज में टोटल कितने टर्म्स हैं। टोटल अगर पता चल जाए और ऑड आएगा बेटा, ये ऑड आएगा, देख लेना एन ऑड आएगा इसका, तो हम मिडिल टर्म भी आराम से फाइंड कर सकते हैं। तो पहले हम पता करते हैं कि सीरीज में टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं जो इसकी पोजीशन बता देगी। तो sir A N is equal to fifty eight, ठीक है, तो सर यहां पर ए और डी निकाल लेते हैं। ए हो गया फर्स्ट टर्म जो है माइनस सिक्स और डी हो गया कॉमन डिफरेंस जो होगा बेटा सेकंड वाले से फर्स्ट वाला माइनस कर दो, minus two minus the first term which is minus six, minus minus plus, minus two plus six four हो गया बेटा, फोर हो गया, डी हो गया अपना फोर। ठीक है, डी हो गया बेटा अपना फोर। तो ए एन के नीचे इसका फॉर्मूला लिखेंगे, जमाएंगे बेटा A plus N minus one D is equal to fifty eight, right. ठीक है सर, बेटा ए के नीचे ए लिखो ना, A is the first term of this series which is minus six plus N निकालना है एन माइनस वन और डी क्या है कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस फोर है सर, कॉमन डिफरेंस फोर है sir, four is equal to fifty eight, minus six को वहां भेज दो, प्लस सिक्स हो जाएगा, फिफ्टी एट प्लस सिक्स, तो ये आएगा n minus one into four is equal to fifty eight plus six, तो ये आएगा बेटा अपना सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर, फोर उधर जाएगा डिवाइड करेगा क्योंकि यहां मल्टीप्लाई में n minus four is equal to sixty four upon four, sixteen आएगा बेटा, ये सिक्सटीन आ गया। एन का माइनस वन वहां जाएगा प्लस वन हो जाएगा, n is equal to sixteen plus one, तो एन आ गया seventeen, n is equal to seventeen. इसका मतलब बच्चों ये जो फिफ्टी एट की अपन ने जो पड़ताल की है ना, ये सेवनटीन्थ टर्म है, सत्रहवां टर्म है, तो इसका जो पोजीशन है, जो प्लेस है वो सेवनटीन्थ है, एन सेवनटीन्थ है बेटा ये, ठीक है, ओके। तो इसका मतलब इस पूरी सीरीज में सत्रह टर्म्स हैं। कितने टर्म्स हैं बेटा? सेवनटीन टर्म्स। तो we will write there are seventeen terms in this series, in this AP, इस एपी में सेवनटीन टर्म्स हैं। ठीक है सर, ठीक है, डन। अब सर मिड टर्म निकालना है, मिडिल टर्म, अरे आराम से निकाल लेंगे, देखो घबराओ मत। <coughs> बेटा सत्रह नंबर्स हैं, सेवनटीन नंबर्स हैं, उसका बीचवा नंबर होगा नाइन्थ। कैसे पता सर आपको? मैं बताता हूं, सुनो, एक तरीका होता है। जैसे मान के चलो मैंने आपको दिया A B C D E, अब मैंने कहा बेटा पांच नंबर्स हैं, बताओ मिडिल नंबर कौन सा होगा, तो तुम तो वैसे देख के बता दोगे C is the middle number, तीसरा थर्ड आता कैसे ये देखो, पांच है ना बेटा, फाइव नंबर्स है ना, उसमें वन ऐड करके डिवाइड बाय टू कर दो, ये दे देता है आपको। जितने टर्म्स हो उसमें वन ऐड कर दो, ऑड अगर ऑड हो तो ही बोल रहा हूं, फाइव ऑड है, five plus one six upon two third, तो बेटा थर्ड नंबर जो होगा मिडिल होगा, वन टू थ्री, देखो थर्ड नंबर सी आ गया है ना। तो यही क्राइटेरिया आपको यहां भी फॉलो करना है, ठीक है। तो सर मिडिल नंबर देखते हैं, मिडिल मिडिल टर्म कौन सा होगा, middle most term will be टोटल 17 है ना, 17 बस ऑड है और उसमें 1 ऐड करके डिवाइड बाय 2 कर दो, बस 1 ऐड किया और डिवाइड बाय 2, तो 16, 16 <clears throat> का आधा 8, नहीं 18, 18 का आधा 9, तो मिडिल टर्म जो है वो नाइन्थ है सर। कौन सा है? नाइन्थ। तो ये पहली बात आ गई कि ninth term is the middle most term. वो बोल रहे हैं वैल्यू बताओ, तो वैल्यू मतलब ए नाइन बताओ बेटा, ए नाइन भी बताना है। पहला तो आंसर अपना आ गया कि नाइन्थ टर्म इसका मिडिल टर्म होगा, ए नाइन। पहले तो ये अपन ने बता दिया कि नाइन टर्म। अब ए नाइन निकालो भी तो ए प्लस एट डी होता है ए नाइन या फिर नाइन्थ टर्म। ए होगा बेटा अपना कहां चला गया, माइनस सिक्स, ए है बेटा minus six plus eight into D की जगह फोर एट फोर जा थर्टी टू, थर्टी टू और माइनस सिक्स, थर्टी टू और माइनस सिक्स बेटा बनेगा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स। जो मिडिल टर्म है वो है नाइन्थ, और वो नाइन्थ टर्म जो मिडिल टर्म है वो है twenty six. Twenty six is the ninth term which is the middle most term of this AP. ठीक है भाई, जल्दी देख लो। ठीक, सिक्स देख लिया, इरेज कर रहा हूं मैं। ठीक है sir, let me erase this, इसको इरेज कर दिया। Let us move on to seventh. ये रहा सेवेंथ क्वेश्चन। मैं सीरीज लिख, लिख रहा हूं और फिर सामने से हट रहा हूं ताकि आप पढ़ लो। <coughs> जो एपी दी है बेटा अपन को वो है eighteen comma one five one upon two comma thirteen comma dot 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 comma one nine four one nine minus का four one nine four nine one sorry upon two. ये है बेटा अपनी सीरीज जो अपन को दी गई है। ठीक है, अब क्वेश्चन पढ़ो आप so that we may move on to solve this question also. ठीक है, चलो अब एक बात सुनो, ये सीरीज मैंने लिख दी है तो कंफ्यूज होने वाली बात है एक, पता क्या, एक्चुअली ये one five whole one upon two है, ध्यान रखना। ठीक है, ध्यान से देखो बेटा, one five whole one upon two है। ठीक है, <clears throat> देखो बताता हूं, सुनो, ये है one five fifteen whole one upon two. ठीक है, ऐसा लिखा हुआ है वो, तो तुम्हें one five one upon two ऐसा दिख रहा होगा। ये माइनस का forty nine whole one upon two है, तो वो तुम्हें four ninety one upon two दिख रहा होगा। ठीक है, चलो <clears throat> सर ये रही अपनी सीरीज। ठीक है, ओके, अब तुम चाहो तो लो भाई ऐसे कर देते हैं यार, तुम्हारे लिए कंफ्यूज नहीं हो जाओ, नहीं तो तुम लोग, ठीक है, समझ नहीं पाओगे, नहीं तो तुम वन फिफ्टी वन ही समझ लोगे उसको। चलो इसको प्रॉपर लिख देते हैं एक बार तुम्हारी तसल्ली के लिए। ठीक है, चलो <clears throat> भाई क्या ये fifteen whole one upon two, ठीक है। और ये अपना minus forty nine whole minus forty nine whole one upon two, ठीक। तो ये है भाई। <clears throat> चलो तो सर बात ऐसी है कि इन्होंने कहा कि पता करो ये कितने टर्म्स हैं। अब जैसे मैं तुमसे पहले ही कहता हूं बेटा कि ये क्या है, इसकी रैंक या इसकी पोजीशन या इसकी प्लेसिंग क्या है सर, ये ए वन है, यानी इसकी प्लेसिंग, इसकी रैंक, इसकी पोजीशन वन है। ये क्या है सर, ये ए टू है, यानी इसकी प्लेसिंग टू है, सेकंड है। ये क्या है सर, इसकी प्लेसिंग थ्री है, ए थ्री है। फिर बहुत सारे नंबर्स हैं बीच में, पता नहीं है कितने हैं, लेकिन इसकी प्लेसिंग अब अपन नहीं बता सकते सर, क्योंकि ये तो लास्ट में है, तो इसकी प्लेसिंग हम क्या ही बताएं, वी कांट से। तो ए एन लिख दो इसको, एन नहीं पता बेटा, यही एन तो पता लगाना है, यही एन तो पता लगाना है। तो चलो सर शुरू करते हैं, ठीक है सर। ए क्या है, ए इज एटीन, तो we will write A is equal to eighteen, है ना सर। डी क्या है, डी कॉमन डिफरेंस बच्चों निकलता है, बहुत आसानी से निकल जाता है, सेकंड वाले से फर्स्ट वाला माइनस कर दो, fifteen whole one upon two minus eighteen. ये एक्चुअली साढ़े पंद्रह है, फिफ्टीन पॉइंट फाइव है, अगर आप इसको तसल्ली से देखो तो फिफ्टीन पॉइंट फाइव है। इससे एटीन माइनस करो तो टू पॉइंट फाइव आएगा माइनस का, टू पॉइंट फाइव आएगा बेटा माइनस का, ठीक है। इट विल बी माइनस का टू पॉइंट फाइव, जिसको हम माइनस का पांच बाय दो लिख सकते हैं, फाइव अपॉइंट टू ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। सॉल्व करके देख लेना, ढाई जो होता है ना टू पॉइंट फाइव, ये फाइव का हाफ होता है, ठीक है सर, ओके। चलो तो सर ए एन एक अननोन नंबर वाला टर्म है, 49 माइनस का 49 होल वन अपॉइंट टू, ठीक है सर। सर ए एन के नीचे इसका formula A plus N minus one D, A plus N minus one into D is equal to minus का 49.5 लिखूंगा इसको मैं। अच्छा अभी ऐसे ही लिख देते हैं, 49 होल वन अपॉइंट टू, इसको ऐसे ही लिख देते हैं अभी, ठीक है। चलो ओके, तो ए, ए क्या है बॉस अपना, ए है 18 सर, ए को अपन ने 18 लिख दिया, plus N minus one into D, D है minus five upon two sir, minus five upon two is equal to minus forty nine whole one upon two. देखना बेटा फ्रैक्शन भी है, फ्रैक्शन में गड़बड़ी कर देते हो नहीं तो तुम लोग, ठीक है। <clears throat> ओके सर सुनो, माइनस फाइव अपॉन टू को अंदर इंटरेक्ट करा दो, ठीक है, अंदर इंटरेक्ट करा दो, ये बनेगा अपना नाइनटी नाइन अपॉन टू बनेगा बेटा, ये ninety nine upon two, two into forty nine तो ये हो जाएगा ninety eight, ninety eight plus one ninety nine, ये नाइनटी नाइन अपॉन टू बनेगा। इसको अपन हटा के माइनस का नाइनटी नाइन अपॉन टू कर लेते हैं, ठीक है, minus ninety nine upon two.
ठीक है, मल्टीप्लाई करते हैं सर, 18 को उधर ले जाते हैं। अच्छा अभी रुक जाओ, अभी रुक जाओ। 18 minus five upon two into n minus five upon two n minus five upon two into minus one plus का फाइव अपॉन टू। बेटा स्लो सॉल्व कर रहा हूं मैं, is equal to minus ninety nine upon two. ठीक है, सुनो सर, बात ऐसी है कि ये जो पोर्शन है ना ये नेगेटिव है और एन निकालना है, इसको वहां ले जाओ और इसको यहां ले आओ, बस खत्म, पॉजिटिव बन जाएगा। ठीक है सर, 18 upon one plus five upon two, ये इधर आएगा प्लस का नाइनटी नाइन अपॉन टू हो जाएगा, plus ninety nine upon two is equal to minus का फाइव अपॉन टू उधर जा रहा, प्लस का फाइव अपॉन टू एन हो जाएगा। ठीक है, चलो सर एलसीएम लेना पड़ेगा और फिर सॉल्व होगा प्रॉपर। एलसीएम टू आएगा सर, ये 18 से 36 बन जाएगा, plus five plus ninety nine is equal to five upon two n, five upon two n. बेटा अब टू से टू आप काट सकते हो क्योंकि अब ये टू सबके नीचे है, सबके डिनोमिनेटर में, अब टू से टू कट सकता है। ठीक है, चलिए सर सॉल्व करते हैं। <clears throat> सर ये हो जाएगा हंड्रेड, ये हो जाएगा फोर्टी, वन फोर्टी आया सर ऊपर, one forty is equal to five n. ठीक है, फाइव इधर आएगा डिवाइड करने तो n is equal to one forty upon five, five two ज़ा फाइव एट ज़ा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट आया एन का वैल्यू। ठीक है, <clears throat> मतलब ये जो बंदा बैठा है ये ट्वेंटी एट्थ नंबर पे बैठा है, इसकी जो रैंक है वो रैंक आई, रैंक या पोजीशन आप कह सकते हो, एन ट्वेंटी एट्थ है भाई। इसके लिए जो पोजीशन है, इसकी जो प्लेसिंग है वो ट्वेंटी एट, अट्ठाईसवें स्थान पर है ये। ठीक है सर, पहला काम तो हो गया find the number of the terms. इस पूरी सीरीज में ये लास्ट है और इसकी पोजीशन ट्वेंटी एट है, तो इस पूरी सीरीज में ट्वेंटी एट टर्म्स होंगे। पहला आंसर आ गया। क्या आंसर आया सर? पहला पहला आंसर आया the total number of terms are twenty eight, the total number of terms is twenty eight. Total terms in the given series is equal to twenty eight, अट्ठाईस टर्म्स हैं। ठीक है, ये हो गया भाई total terms. <clears throat> Next, find the sum of all its, अब सारे सम ऐड, इन सबको ऐड करो, ये भी कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। बेटा स्क्रीनशॉट ले लो, मैं इरेज करना चाहता हूं, थोड़ी सी स्पेस चाहिए मुझे, ले और पीछे हट जाता हूं। ठीक है, स्क्रीनशॉट टेकन, यस सर। चलो सुनना, इतना कर देता हूं मैं इरेज, फिर तो खत्म ही है खेल। ठीक है, बच्चों गौर से सुनना यार, है ना, गौर से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ब्लू से कर देते हैं, चलो देखो फर्स्ट टर्म है 18 कॉमा, दूसरा टर्म है 31/2, ये 31/2 है बेटा, 31/2 कॉमा, तीसरा टर्म अपन लिख नहीं रहे, छोड़ो, डॉट डॉट डॉट, और लास्ट टर्म जो है वो ये है माइनस का 99/2। ठीक बच्चों, इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्म्स अपन को पता है ये पूरे 28 टर्म्स हैं। ठीक है, तो एन कितना हो गया 28, 28। <clears throat> सबका सम निकालना है, सबका सम निकालना है। ये ए हो गया सर 18 और एल हो गया लास्ट टर्म 99/2, एल हो गया माइनस का 99/2। बेटा सम ऑफ एन टर्म्स का फॉर्मूला ऐसा कौन सा लगेगा जो यहाँ सूटेबल हो, ये वाला लगा दो, ये लास्ट वाला, खत्म। सार सबका सम निकालना है बेटा। तो एस एन का फॉर्मूला है N by two bracket A plus L first plus last. ठीक है, चलो तो सर एन अपना 28 है, 28/2, 28/2 ब्रैकेट ए है 18 प्लस लास्ट है माइनस का 99/2, तो इधर माइनस का लिख लेते हैं, माइनस 99/2। ठीक है, चलो <clears throat> ये 14 आ जाएगा, ये अपॉन 1, तो सर ये हुआ 14 इंटू ये हो जाएगा 36 माइनस 99 अपॉन 2। ठीक है, सो 63 माइनस का 63 आएगा, हाँ माइनस का 63, 14 इंटू माइनस का 63 अपॉन 2, तो 2 से ये गया 7 टाइम्स, माइनस 63 इंटू 7, तो अपना आंसर आ रहा है sum of all terms, sum is equal to, sum is equal to 7 into minus 63, 7 into minus 63, 6 3 7 3 ज़ा 21 की 1 2 कैरी, 7 6 ज़ा 42, 43 44, 4 4 1, वो भी माइनस का आया बेटा, ये अपना आंसर है, दिस इज आवर आंसर। ठीक है, वहां से शुरू किया, यहां खत्म कर दिया, ये इसका आंसर था बेटा। Find the sum of all its terms, ये था। चलो भाई जल्दी से देख लो, let us finish it off also, फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ठीक है, 8 9 10, तीन और बचे। चलो इसको इरेज करते हैं अब। ठीक है, इसको सबको इरेज कर देंगे, let us erase them all.
ये हो गया भाई, ठीक है, और इसको भी अपन इरेज कर देंगे भाई। लो भैया जाओ, इरेज्ड, ठीक है, और इसको भी इरेज कर देंगे और इसको भी इरेज कर देंगे, ठीक है भाई। चलो मूविंग ऑन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा सर, क्वेश्चन नंबर 8। <clears throat> देखो, the fourteen term of an AP is twice its eighth term. Sir जो फोर्टीन्थ टर्म है ए फोर्टीन वो इक्वल है किसके इक्वल, डबल के। किसका भैया डबल, किसका डबल, एट्थ टर्म ए एट ये दिया हुआ है। चलो भाई यहां से जनरेट कर लेते हैं एक बढ़िया सी इक्वेशन। ए फोर्टीन हो जाएगा A plus fourteen minus one that is thirteen D is equal to two into A eight हो जाएगा बेटा A plus A plus eight minus one that is seven D, ठीक है सर। टू का मल्टीप्लाई कर दो अंदर तो ज्यादा अच्छा रहेगा। A plus thirteen D is equal to two A plus seven two ज़ा फोर्टीन डी, ठीक है सर। ए को यहां ले जाओ, ये इसको यहां ले आओ, ठीक है, लाना पड़ेगा कहीं ना कहीं तो। तो सर ये थर्टीन डी के पास फोर्टीन डी आएगा, माइनस का फोर्टीन डी हो जाएगा। टू ए के पास ए ले जाएंगे, टू ए के पास ये प्लस का ए वहां जाएगा, माइनस का ए हो जाएगा। तो सर ये आया माइनस का D is equal to A. दो चीज कह सकते हो सर आप, या तो ये कह सकते हो कि ए की वैल्यू ये आई है ना, या तो ये कह सकते हो सर ए की वैल्यू ये आई, या फिर आप ऐसा कह सकते हो A plus D is equal to zero, या फिर ऐसा कह सकते हो। ये कैसे हो गया, ये कैसे हो गया, <clears throat> अरे डी को यहां ले आओ तो ए प्लस डी हो जाएगा इक्वल टू जीरो। दोनों सही है, कोई भी दिक्कत नहीं है। If its sixth term is minus eight, sixth term minus eight है, A six is equal to minus eight, A six का फॉर्मूला या एक्सप्रेशन या एक्सपेंशन बनेगा A plus five D right is equal to minus eight. अब बच्चा ए की जगह माइनस डी लिख दो, ए की जगह माइनस डी लिख दो, तो सर ए की जगह अपन लिखेंगे माइनस का D plus five D is equal to minus eight, इन दोनों का सॉल्व आएगा four D is equal to minus eight, D is equal to minus eight upon four, two आ जाएगा बेटा, माइनस का टू, सर माइनस का टू आ गया, d is equal to minus two आ गया। अब जो d आया वो यहां रख दो या यहां रख दो, कहीं भी रख दो, इट्स अप टू यू, तो a आ जाएगा। A is equal to minus D है ना, a is equal to minus D, इसमें रख दो या इसमें रख दो, d की वैल्यू माइनस टू है बेटा, a is equal to minus और d है माइनस टू, तो minus two minus minus plus, तो a आ जाएगा सर प्लस का टू।
A आ जाएगा प्लस का two. So d is equal to minus two, a is equal to plus two. ठीक है सर, दोनों को टिक कर दो, लिख लो साइड में ए और डी आ गया सर, ए आ गया वी हैव, uh, 2 और डी आ गया वी हैव माइनस टू। ठीक है सर, ठीक है, चलिए क्या पूछ रहे हैं वो, then find the sum of its first 20 terms. First 20 terms का सम निकालो। सर निकाल देंगे, कोई दिक्कत थोड़ी ना है। ठीक है, देखो सम ऑफ फर्स्ट 20 टर्म्स का मतलब है they are asking S twenty. ठीक है, एस ट्वेंटी पूछ रहे हैं वो। ठीक है सर, तो एस ट्वेंटी बेटा n upon two bracket two a plus n minus one d. ठीक है, यही फॉर्मूला लगाओ सम ऑफ एन टर्म्स वाला, ये जो ऊपर लिखा हुआ है। ठीक है सर, एन की जगह 20 लिखो, 20 upon two bracket two into a, a है सर 2 है ना, two into a, sir a है 2 तो टू इंटू ए की जगह 2 लिखेंगे प्लस एन माइनस वन मतलब बेटा ट्वेंटी माइनस वन नाइनटीन होगा। ठीक है, nineteen into d, sir d है माइनस टू तो यहां माइनस टू लिखो, नाइनटीन टू ज़ा थर्टी एट तो ये आया सर टेन इंटू टू टू ज़ा फोर माइनस नाइनटीन टू ज़ा थर्टी एट, माइनस खाएगा बेटा plus minus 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 thirty four, ten into minus thirty four, ये माइनस थर्टी फोर हो गया, आंसर आया माइनस थ्री फोर्टी, ये आंसर आया minus three forty sir, that's it. ठीक है, so this is it, minus three forty is the answer for this question. और कुछ है क्या? नहीं, और कुछ नहीं है सर। एट डन, जल्दी से देख लो बेटा, फिर आगे बढ़े। चलो मूविंग अहेड सर, आगे चलें। Moving on to next question number 9, इसको इरेज करते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 पे चला जाए। 9 और 10 दो और बचे, 9 ये रहा और 10 भी इजी है। अब फिर इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट्स आएंगे ना उसमें लेवल बढ़ जाएगा क्वेश्चंस का। The thirteenth term of an AP is 4 times its third term. एक एपी है उसका तेरहवां टर्म, उसका जो थर्टींथ टर्म है वो थर्ड टर्म का 4 गुना है बेटा। तो अपन ए थर्टीन लिखेंगे, A thirteen is equal to 4 times 4 times its third term A three. ठीक है, यस सर। अब अपन चलते हैं सर ए थर्टीन के नीचे काम करने, that is a plus twelve d.
A plus twelve D is equal to four into A three होता है ए प्लस टू डी, रट गया होगा अब तो concept, A plus two D, ठीक है, मल्टीप्लाई करो फोर का अंदर बेटा। So what do we have sir, A plus twelve D is equal to four into A, four A plus two D, four two ज़ा एट डी, बेसिकली एट डी आएगा, ठीक है। अब देखो फिर वही काम बेटा, मेरे हिसाब से आपको ए यहां भेजना चाहिए और एट डी को यहां भेजना चाहिए, तो ट्वेल्व डी के पास एट डी आएगा प्लस का माइनस का एट डी हो जाएगा, और बेटा फोर ए के पास ये वाला ए जाएगा माइनस का ये बन जाएगा, we have four D is equal to three. अब देखो यहां से दो एक्सप्रेशन बन सकते हैं, जो यूज करना हो वो यूज करेंगे अपन, ठीक है। जैसे डी का एक एक्सप्रेशन बनेगा three A upon four, three A upon four, एक तो ये बनेगा, एक बनेगा ए का, एक बनेगा ए का expression A is equal to four upon three D, four upon three D, ठीक है। So we have D and A की वैल्यू, परफेक्ट वैल्यूज हैं हमारे पास, ठीक है। आगे देखते हैं, if it's fifth term है सिक्सटीन, अगर उसका फिफ्थ टर्म ए फाइव सिक्सटीन दिया गया है, वी हैव सिक्सटीन, ठीक है सर। ए फाइव को ब्रेक कर लेते हैं ए प्लस फोर डी में sir, this is A plus four D is equal to sixteen. और अब देखो काम हो सकता है, गौर से सुनना, देखो दो काम हो सकते हैं, या तो तुम ए और या कि डी की वैल्यू यहां रख सकते हो, लेकिन मैं तुम्हें एक फिर शॉर्टकट बताता हूं। फोर डी थ्री ए के बराबर है और यहां भी कोइंसिडेंटली फोर डी आ गया, तो फोर डी की जगह डायरेक्ट तुम थ्री ए रख सकते हो। बस ध्यान से देखने वाली बात है, तुम्हारी नजरें कितनी शार्प हैं ये मैटर करता है। Is equal to sixteen. अब तुम डी की वैल्यू अगर फोर अपॉन थ्री अपॉन फोर भी रखते ना, तब भी वो थ्री ए ही आता। यस, थ्री ए ही आता, रख के देख लेना। Four A is equal to sixteen, A is equal to sixteen upon four, your answer is four. Answer नहीं, ए आ गया, ठीक है सर, ए आ गया। अब सर डी कैसे निकालेंगे? अरे बहुत आसान है, डी की ये वैल्यू है ना, डी की ये वैल्यू है, या ये किसी में भी, इसमें रख दो, इसमें रख दो, इसमें किसी में भी ए की वैल्यू रख दो। D is equal to three upon four, three A upon four, A की वैल्यू रखो भाई यहां फोर, यहां रखो sir three into four upon four, four से फोर कट हो गया, we have three.
सर ए फोर आ गया, डी थ्री आ गया, ए और डी आ गया, आपने आधी जंग जीत ली। उन्होंने बोला find the sum of its first ten digits, S ten निकालना है, फर्स्ट टेन टर्म्स, एस टेन निकालना है बेटा। Formula n upon two bracket two a plus n minus one d, ये तो रट लो बेटा, आप लर्न कर लो बिल्कुल। Two a plus bracket n minus one into d bracket close, है ना। चलो तो सर एन की जगह टेन आएगा, ten upon two bracket two into a, a क्या आया सर, ए क्या आया अपना, ए आया फोर, डी आया थ्री, तो two into four, two into four plus sir ten minus one, n ten है, ten minus one nine into d, what is d, d three है बेटा, देखो यहां थ्री आया था, d into three bracket close. What do we have now, ten upon two हमारे पास फाइव बचा, टू फोर जा एट प्लस नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, सॉल्विंग ही सॉल्विंग है बेटा अब तो। Five into thirty five, this will be thirty five, eight plus twenty seven thirty five होगा, फाइव का मल्टीप्लाई करो बेटा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव की फाइव, टू कैरी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और टू सेवनटीन, वन सेवेंटी फाइव, ये अपना आंसर आ गया, दिस इज आवर आंसर। ठीक है, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ओ फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, सही है, वन सेवेंटी फाइव आंसर है। ठीक है, चलिए चलें आगे। चलिए मूविंग ऑन, आगे चलते हैं। क्या है भाई question number ten, last question of this series, है ना। चलो इसको भी खत्म करें भाई। यहां से पहले इसको शिफ्ट करेंगे, नहीं तो वो चला जाएगा फिर। हम्म, चलिए क्वेश्चन टेन ये रहा सर, लास्ट क्वेश्चन है सीरीज का, इस सीरीज का नहीं यार, मतलब इस पार्ट का, एपी का जो पार्ट अपन कर रहे हैं उसका लास्ट क्वेश्चन है टेंथ। टेंथ से ज्यादा लाऊंगा तो फिर तुम लोग लंबा खिंच जाएगा वीडियो, कोई मतलब का नहीं रहेगा फिर, ठीक है। ओके, गौर से पढ़ना जरा ध्यान से। If the sum of first seven terms of an AP is 49, seventh term नहीं, सेवन टर्म्स, शुरू के सातों टर्म का सम एस सेवन दिया है, ध्यान रखना। सर क्या गिवन है अपन को, एस सेवन, Given is S seven, कितना दिया सर? एस सेवन हमको दे रखा है 49। ठीक है, जरा इसके नीचे इसका फॉर्मूला ओपन करो, एन जो कि 7 है upon two bracket two a plus n minus one, seven minus one that is six d is equal to 49। बच्चों ध्यान दो जरा, 2 कॉमन आ रहा है इनसे, सेवन अपॉन टू इंटू इनसे टू कॉमन, टू कॉमन लिया सर तो ब्रैकेट में बचा a plus three d, a plus three d is equal to 49। ठीक है, 2 से 2 कट हो गया, 7 मल्टीप्लाई में 7 वहां जाएगा डिवाइड करेगा, a plus three d is equal to 49 upon seven. भाई ये आया 7, that is हमारे पास एक इक्वेशन निकल के आ गई, a plus three d is equal to 7। ये हमारे पास एक बढ़िया सी इक्वेशन निकल के आ गई। आगे पढ़ो, and that of, that of मतलब सम की ही बात हो रही है, and that of the first 17 terms. अब उन्होंने कहा और वही that of मतलब सेम सम की ही बात हो रही है कि अब जो शुरू शुरू के 17 टर्म्स हैं एस सेवनटीन, उनका भी सम दे रखा है इन्होंने <clears throat> 289। ठीक है, find the sum of first n terms of the AP. Sum निकालेंगे, रुक जाओ पहले इससे तो देख लें आ क्या रहा है। सर एन 17 है तो यहां एन अपॉन टू यानी 17 upon two bracket two a plus n minus one यानी सत्रह, seventeen minus one, sixteen d आएगा, sixteen d is equal to 289। ठीक है, 2 यहां से भी कॉमन आ रहा, 2 यहां से भी कॉमन आ रहा, तो बेटा 2 कॉमन ले लेंगे अपन, 17 अपॉन टू इंटू 2 कॉमन ले लिया बेटा। 2 कॉमन लेने का मतलब है 2 से डिवाइड कर दो, ये होता है कॉमन लेने का मतलब। इसको 2 से डिवाइड करा या 2 कॉमन ले लिया तो ए बचा और यहां से प्लस का 8d बचेगा, bracket close is equal to 289। 2 से 2 कट हो गया, 17 मल्टीप्लाई में है, इससे 17 उधर जाएगा डिवाइड करेगा, a plus eight d is equal to 289 upon 17। बेटा 17 17 सा होता है 289, ये 17 का स्क्वायर होता है, तो 17 इंटू 17, एक 17 कट गया तो ये आया 17। 17 से 289 17 टाइम्स कट सकता है। लो भाई इसको दिक्कत है तो भाई पूरा लिख देता हूं, a plus eight d is equal to 289 को हम 17 इंटू 17 लिख सकते हैं, नीचे एक 17 ऑलरेडी है और 17 से 17 कट गया, 17 बचाना, तो एक नई इक्वेशन आई a plus eight d is equal to seventeen, और ये आ गई बेटा सेकेंड इक्वेशन। इन दोनों इक्वेशंस को हमें एलिमिनेशन प्रोसेस से सॉल्व करना है। क्या करना है दोस्त? एलिमिनेशन प्रोसेस से सर सॉल्व करेंगे, देखो आराम से हो जाएगा। <clears throat> सेकंड वाली थोड़ी बड़ी लग रही है, उसको पहले लिखो, a plus eight d is equal to we have seventeen. इसके नीचे ये वाली लिखते हैं, a plus three d is equal to seven. बेटा सब्ट्रैक्शन करना पड़ेगा because ए से ए काटना है अगर, तो सब्ट्रैक्शन करना पड़ेगा, और सब्ट्रैक्शन में ये नीचे की पूरी की पूरी इक्वेशंस के सिंबल चेंज हो जाते हैं हर टर्म के। प्लस का ए है तो अब माइनस का ए हो गया, ये प्लस का थ्री डी है माइनस का हो गया, प्लस का सेवन है माइनस का हो गया, ए से ए कट हो गया, एट डी में से थ्री डी माइनस हुआ तो बचा फाइव डी इक्वल सेवनटीन में से सेवन गया बचा टेन। सर फाइव डी का साथ छोड़ेगा, टेन के पास जाएगा, डिवाइड करेगा, टू आएगा, d is equal to two आ गया, d is equal to two. अब जो डी टू आया वो या तो इसमें रख दो या इसमें रख दो, किसी में भी रख दो, कोई दिक्कत नहीं है, ए आ जाएगा। ठीक है, यहां रख देते हैं sir, a plus three d is equal to seven. Sir यहां डी की वैल्यू रखते हैं, है ना, a plus three into two, d की वैल्यू टू है, is equal to seven, three two ज़ा six, a plus six is equal to seven, six वहां जाएगा माइनस हो जाएगा, a is equal to seven minus six, it is giving us one. तो ए वन और डी टू आ गया, ए वन एंड डी टू आ गया, यहां लिख लेते हैं sir, A one and D two आ गया है। ठीक है भाई, लिख लिया। अब फाइंड क्या करना है, ए आ गया, डी आ गया, अब जो फाइंड करना है वो इजीली खिंच आएगा, अपने आप खिंच के आएगा वो। देखो क्या आएगा, सुनना मेरी बात सुनना बेटा ध्यान से, ठीक है सर। हमें अब निकालना है find the sum of first n terms of the AP. इस एपी के फर्स्ट एन टर्म्स, ये वाला फॉर्मूला लगेगा भैया, ठीक है। एस एन निकालना है, एन की जगह एन ही रहेगा क्योंकि क्वेश्चन खुद कह रहा है find the sum of first n terms. Find the sum of 15 terms होता तो एन की जगह 15 लिखते, find the sum of 20 terms होता तो एन की जगह 20 लिखते, it depends, ठीक है सर। तो फॉर्मूला क्या है, एन अपॉन टू, एन की जगह एन ही रहेगा, bracket two a plus n minus one d, ये फॉर्मूला लगेगा, ठीक है सर। ए और एन की वैल्यू इसमें अपन इंसर्ट कर देंगे, S n is equal to n upon two bracket two into one, two into one, ठीक है sir, two into one plus n minus one, n minus one और डी की वैल्यू आएगी सर टू, तो डी की वैल्यू अपन यहाँ टू लिख लेते हैं, डी की वैल्यू टू आई, डी अंदर मल्टीप्लाई कराओ दोस्त, तो शायद एन स्क्वायर आएगा आंसर इसका, n upon two bracket two one जा two plus two into n two n, two into one minus का टू ब्रैकेट क्लोज। बेटा टू से टू कट जाएगा, टू से टू कैंसिल आउट हो गया, प्लस टू माइनस टू अंदर कट गया, वी हैव टू एन और n upon two, n upon two into two n, ये बचा बस। टू से टू अगेन गॉन, टू से टू अगेन कट गया तो n into n, n square आया, तो आंसर एन स्क्वायर आया। देखो इतनी प्रैक्टिस कर लो क्वेश्चंस की बेटा कि आंसर रट जाए। मैंने क्वेश्चन देख के ही मुझे लग रहा था कि इसका वही क्वेश्चन है शायद जिसका आंसर एन स्क्वायर आ रहा था, तो इसका आंसर आ गया बच्चों एन स्क्वायर। इन्होंने जो क्वेश्चन पूछा उसका आंसर है n square. This is our answer, n into n will be n square. ठीक है भाई, चलो जल्दी से देख लो। Let us move on to the last question. अच्छा ये तो लास्ट ही था यार, टेंथ क्वेश्चन ही था, <clears throat> ये तो लास्ट क्वेश्चन ही था, कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया। चलिए मूविंग ऑन, आगे चले भाई, मूविंग ऑन। <clears throat> इरेज इरेज, अच्छा पूरे इरेज करना है ना अब तो, खत्म। तो सर ये रही अपनी आखिरी अलविदा वाली स्लाइड, और मुझे उम्मीद है कि आपने पूरे दस के दस क्वेश्चन बहुत ही स्मूथली खत्म कर लिए होंगे और समझ लिया होगा हर एक कॉन्सेप्ट जो आज अपन ने इन दस क्वेश्चंस में सीखा है। एंड आप हमारी वेबसाइट पर भी जा सकते हैं, वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com. जैसे ही वेबसाइट ओपन होगी आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करनी है, एज वेल एज आपको अपना सब्जेक्ट जो भी पढ़ना है वो सेलेक्ट करो। आराम से लिस्ट खुल जाएगी चैप्टर्स की, चैप्टर सेलेक्ट करो जो भी पढ़ना है और शुरू कर दो अपनी वीडियोस अच्छे से देखना, पढ़ाई करना, क्योंकि आपके लिए सारे वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, कोई पैसा नहीं है। या हमारे वेबसाइट पे पढ़ो, यूट्यूब चैनल पर पढ़ लो या ऐप पर पढ़ लो। ऐप आपको मिल जाएगी गूगल प्ले स्टोर से, जाइए सर्च कीजिए Magnet Brains, इंस्टॉल कीजिए और अपनी पढ़ाई को अच्छी रफ्तार दीजिए, ठीक है। और नोट्स की आवश्यकता हो ना तो बेस्ट नोट्स हमारे पास अवेलेबल है। ग्रैब E-Notes करके एक सेक्शन आएगा वेबसाइट और ऐप पर किनारे कॉर्नर में, तो आप बड़ी अच्छी तरीके से वहां से नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं, रेफर कर सकते हैं अपनी अच्छी पढ़ाई के लिए, राइट। आप चाहे cbse बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, एमपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, बहुत सारे बोर्ड्स हम ऑलरेडी केटर कर रहे हैं, सबके लिए मटेरियल है, वीडियो कंटेंट है, बढ़िया फ्री ऑफ कॉस्ट। आओ पढ़ाई करो और एग्जाम में बढ़िया मार्क्स लाओ। चलो दोस्त जल्दी मिलते हैं in next video. Till then happy learning, take care, bye.